हेलो स्टुडेंट उनैस नमंबर को आप लोग सेंट परिच्छा साइंस का पेपर देने वाले हैं आप लोग अच्छा दस्वी के लिए तो बिलकुल यह 100% प्रिशन पत्र लेकर आज चुके हैं तो आप लोग का परिच्छा में हूँ बहुत 100% यही पेपर आपको रहने वा तो आएए पहला कोशन देखिए आप से क्या पूछा गया है इसमें आपको जोना मातर 40 कोशन बनाना है असी में से मातर कितना 40 अबजेक्टिव भी बनाना ठीक है तो पहला कोशन आप से पूछा गया आपर देख सकते हैं कि निम्र मैंसे कि फोकस दूरी जोती है नहीं धन अगला कोशन के पूछा गया है परकास के वरतन के कितने निया में तो सभी को पता होगा परकास के अब वरतन के दो निया में बाबुत इसका सब्सक्राइब कर पाएंगे सबकुछ इस क्लास में बताएंगे इस क्लास को पूरा आप लोग देखिएगा अगला कोशन है किसी लेंस द्वारा उत्पन आवर्धन का इसे मात्रक क्या होता है जिसका कोई भी आवर्धन लेंस का मात्रक नहीं होता है मात्रक वहीन होता है इसलिए इसका नमबर डी हो जाएगा अगला कोशन देखिएगा सिक्स नमबर कोशन किसी गोल यह दर्पन द्वारा बना पर आवर्धन जो हैं किसका होगा यहां पर बराबर तो बिल्कुल याद रखे हैं सिक्स का जो राइट अंसर का ना यह बराबर क्या हो जाएगा माइनस से भी बटा यह यह ओड़ी यह दो अगला कूशन है उत्तल दर्पन की फोकस दूरी और उसकी बखता तिरिज्य कानुपात कितना होता है तो आठ का जो राइट अंसर हो जाएगा वान रेशियो यानि कि वन बटा दू होता ठीक है यानि आपसन नमबर यहापर भी हो जाएगा अगला कूशन है नेत्रे हो जाने से कौन से दृष्टे दोस होता है बाबू लेंच के बखतती जया कम हो जाने से उनको निकट दृष्ती दोस हो जाता है इसका राइट जो ठोगा आपसन नमबर यहा पर सी हो जाएगा ठीक है अगला कूशन है आज 10 नमबर कूशन देखिएगा काच के अर्टा ले आइसक्ति में मैं से क्या होता है ध्यनात्मक होता है और आपका रीनात्मक मि auth राइटन रो जागा ठीक है अगला कोशन है 12 नंबर कोशन उपकरन जो विद्धुत उर्जा को यांत्रिक उर्जा में बदलता है वह क्या कहला तो वह क्या कहला नहीं अगला कोशन है श्रेनी करम में जुड़े दो परतिरोध हो को परतिरोध एक आरवन है येवं आरटू है इसका समतुल परतिरोध बराबर किसके बराबर हो जाएगा तो तेरा के याद रखेगा आरवन पलस आरटू का हो जाएगा ऑप्सन नमबर या पर सी हो जाएगा ठीक है अगला कोशन और प्रकास भी खतम नहीं लेकिन कोईला आपको सिमीट भांडार यह खत्म हो जाएगा अगला इन्द्य कोशन है TV गांक गटा का मात्रग क्या होता है तो और मात्रग हो तो वो क्या होता तो याद रखेगा विद्धु धारा होता है बाबु यानि आप्षिन नमबर यहां पर यह हो जागा ठीक है इलक्ट्रिक करंट होता है अगला कोशन है 16 नमबर कोशन देखेगा निमलीकित में से कौन बर्ण भी छेपन पर धरसीत करता है तो बर्ण भी छेपित अगला कोशन देखेगा नरोरा परमानु सक्ति केंद्र किस राज में है तो बिल्कुल याद रखेगा सत्रा का जो राइट अंसर हो जागा वो उत्तर परदेश में यहां इसका राइट अंसर ऑप्सन नमबर हो जागा ठीक है चलिए अब अगला कोशन जाने से पहले आपक घेगा ठीक है यहां देख सकते हैं तो इसी वालए लिंक्र आप लोग क्या कर देजएगा कि meget यहां पर देखिये दो टरिक्सर के हाँए निचीर आजाए या पर देख सकते हैं बिहार बॉन मैट्रिक्टॹॉस व्êuहांाईाब कोशन पेपर डाउनलोड लिंक ठीक है तो तो यहां पर आप लोग क्लिक कर देना इस पर जैसे आप लोग क्लिक करेंगे तो यहां पर देख सकते हैं खूल कर आ जाएगा ठीक है सब कुछ इसमें बताया गया ठीक है आपको नीचे आ जाना है जैसे आप लोग नीचे को स्क्रॉल करेंगा और यहां पर तो देखे पहले अंसर के यहां पर अपडेट कर दिया गया जो भी आपको अस्कोल में बनाना सारा अंसर के अपडेट कर दिया गया सब्जेक्टिव कोशन भी अपडेट हो जाएगा कुछी दर्वे में तो यहां से डॉनलोड कर सकते सब्जेक्टिव कोशन और इफिरी वाट्सप ग्रूप को बी जॉइन कर लेकी है यहां से भी subjective d ワुडik डिया गया है यहां से whatsapp को जॉइन करने से कोर्षन पेपर को डाउनलोड कर सकते हैं तो सारइ फिसलिटे इसी ओइर ल्ठिल दिया गया बर देख सकते हैं अगला जो अगला जो है कुंडली को घुमाने का काम मुलता करती है क्या करती है यह उच predictive की हवा ठीक है option नंबर याप यह हो जाएगा अगला को शन देखिए हो वर्ण भार्ण विच्वकर एव derrière बताना वर्ण संबभ है फाइबर में क्या वर्ण विच्वकर नहीं अगला कोशन है एक बिद्धूद एक बस्तू कोने बढ़ाने पर रेटीना का पर्तिवीं क्या हो जाएक यह जाएक लिसको में पर उल्पीया पर यह ता बिल्कुल राइट अगला कोशन देखी। में इसे कौन से कथम तेम है इसमें सही क्या लगा और ब io घूल्ड बरहanti ओप्सिंदियों। क्या होता है क्या होताए चुलाम होता ? अगला स्टेशन है अगला स्टेशिय निकेल निकेल भी होता अगला देखिएगा सोडियम करें कि अच्छा में patrono की संख्या कितनी होती है बाभूत अठाइश का जो राइट अंसर होगा वह एक हो जाएगा option number यह पर ए बिल्कुल सही अंसर हो जाएगा अगला कोशन है हाइड्रोजन के दो परमानों के बीच कितने आबंध बनते बाबू तो हाइड्रोजन के दो परमानों के बीच जो आबंध बनते हैं आपसे पुछा गया है तो एक आबंध बनते हैं इसका right जो जाएगा option number A हो जाएगा ठीक है अगला कोशन देखिएगा गलकोज के एक अनुमे oxygen की कितने परमानों होते हैं तो गलकोज का जबी बात क्या जाएगा ता आपको 6 होगा option number A पर भी बिल्कुल right answer होगा अगला कोशन इसका अनुमे साइनग कितने सलंज सेंजक बंधन होते हैं तो 32 जो लो आपको साथ हो जागा जाएगा अगला कोशन है अमले राजम के ताजा बिलियन में किस अनुपात में स्टांद्रे हाइड्रोकलोरिक अमले नाइटरिक अमले में होता है तो बिल्कुल याद दखी का 33 का जो राइट अंसर होगा वो ठीरी रेशियो वन होता अप्सन नमबर है पर डी हो जगा ठीक है तो अपर देखिए आप को 33 तक बता चुके हैं बाबु 33 का बाद जितना है आपको आप लोग कहां से देख सकते हैं आप लोग website से देख सकते ठीक है कहां से देख सकते website से जाकर वहां से आप लोग 50 में आपको 40 में वहां से 40 आप लोग कर लिजगा ठीक है आप लोग 33 तक पूरा है पर बता दिया